हेलो गाइज वेलकम बैक टो यूटूब चैनल एंड्रोइड एंसी शौमी किल्स साम्शंग शौमी के तरब से इंडियन मार्केट में 108 मेगा पिक्सल वाला कैमरा स्मार्टफोन लॉंच होने वाला है दोस्तों इससे पहले साम्शंग के तरब से साम्शंग गलेक्सी स्मार्टफोन था जहां पर आपको 108 मेगा पिक्सल का कैमरा स्मार्टफोन देखने को मिलता था अब शौमी के तरब से इंडियन मार्केट में वह जल्द ही लॉंच होने वाला है दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम इसे के बारे में बात करने वाले तो आज के इस वीडि इस फ्लेक्सल स्मार्टफोन को लॉंच किया जाए तो आब फाइनली इस स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में लॉंच होने वाला है दोस्तो साथी मनु कुमार जैन ने इसके प्राइस के बार में हमें बताया है जी एस टीक वज़े से जो ठोड़ा हायर हो सकता है अब करते हैं MI10 के स्पेश्फिकिशन के बारें दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 6.67 इंच का फुल एच्टी प्लस सूप एमिलेट वाला डिस्पे देखनी को मिलेगा और फोन के टॉप राइट साइड करणर में आपको पंच और नौच दिया गया है साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको 90 हच का रिफ्रस रट देखनी को मिल जाएगा जो फिंगरपेंच संसर है वो आपको इंडिस्प्ले में ही दिया गया है अब बात करते हैं स्मार्टफोन के क्यामना के बारे में तो इस स्मार्टफोन में रियर साइड से आपको और क्यामन का setup मिलेगा जो की vertically placed है यहाँ पे आपको जो main camera वो आपको 108 megapixel का होगा और साथ ही यहाँ पे आपको 13 megapixel का ultra wide angle lens, 2 megapixel का micro lens and 2 megapixel का depth sensor lens देखने को मिल जाएगा फ्रेंट के तरब से selfie के लिए आपको 20 megapixel का selfie camera दिया गया है अब बात करते हैं से स्मार्टफोन के hardware के बार में तो MI10 में आपको snapdragon 865 वाला chipset देखने को मिलेगा with octa core 2.8 GHz के प्रसेसर के साल जो GPO वो आपको ADNO का 650 का देखने को मिल जाएगा साथ ही इस smartphone में आपको android 10 जह वाट आप दी बॉक्स देखने को मिलेगा with MIUI 11 के साल और कुछ दिन के बाद ही इसमें आपको MIUI 12 का भी update देखने को मिल जाएगा क्योंकि finally MIUI 12 भी launch हो चुका है दोस्तो RAM और डोम विरेंट की बात के यहां पे आपको 6GB RAM 8GB RAM और 12GB का LPDDR5 RAM version देखने को मिलेगा साथ ही यहां पे आपको UFS 3.0 का support देखने को मिल जाएगा यहां पे आपको 64GB 128GB और 256GB वाला इंटरेंस देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं से smartphone के battery के बार में तो MI10 में आपको 4780 mAh का battery देखने को मिलेगा साथ ही यहां पे आपको 30W का fast charger देखने को मिल जाएगा और 30W का wireless charger और 5W का आपको reverse charger भी देखने को मिल जाएगा काफी लोग MI10 का इंतिजार कर रहे थे तो अब जाके इसका finally launch date confirm हो चुका है दोस्तों मनुकुमार जेन ने अपने twitter handle पे tweet करके बता है कि MI10 जो है वो इंडियन मार्केट में 8 मैं को launch होने वाला है दोस्तों finally 8 मैं को आपको MI10 देखने को मिल जाएगा जहां पे 108 MP का camera देखने को मिलने वाला है और इसका जो price है उसके बारे में बात कर लेते दोस्तों मनुकुमार जेन ने बता है कि इसका जो price है वो GST के वाज़े से थोड़ा higher हो सकते है बट इसका जो price है वो Samsung Lexi S20 Plus से काफी कम होगा और MI10 जो है यह 50 ज़न के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा तो यह कुछ बाते थे आप आप लोग को यह वीडियो पसंद आओगा अगर वीडियो पसंद आते है दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को like कर देगा share कर देगा और चैनल को subscribe कर लीजेगा अगर आपका कोई भी सबाल यह सुजवा हो तो प्लीज आप मुझे comment करके बता सकते हैं फ़र में मिलता है एक new और एक exciting वरिक साथ तब तक के लिए जाए हिंद वंदे मात्रां thank you for watching this video